आज भी साम साथ बचकर पैंतिस मिनट तक चलते रहेंगे तत्पस्चात सद्विशा नक्षतर में प्रवेश कर जाएंगे जिसके नक्षतर स्वामीर राहू है चुकि आज भी पूरे दिन मंगल का नक्षतर कायम रहेगा जिसका मिला जुला प्रभाव कूरे जादकों पर धनिष्ठा नक्षतर का ही कायम रहेगा चंद्रमा आज सुबा छे बचकर बारा मिनट तक मकर रासी से कुम्भ रासी में प्रवेश कर जाएंगे जिसके राश स्वामी सनी देव ही है मगर आज पूरे दिन चंद्रमा कुम्भ रासी में ही चलते रहेंगे जिस पर ब्रिहस्पति की पांचवी द्रिष्टी और सनी की तीसरी द्रिष्टी लगातार पड़ती रहेगी और नक्षत्र सुबह से साम साथ बच कर 35 मिनट तक मंगल का ही कायम रहेगा जिस से विभागी सहयोग बना रहेगा पारिवारी क्वेरना सकारात्मक रूप से मिलती रहेगी मगर मन में अंतरदंद और निर्णय लेने की छमता भी प्रभावित होती रहेगी हलाकि प्रभल उत्सा और सकारात्मक कारी उर्जा पूरे दिन हर काम में सहयोग करेंगे और उद्ध्यश्यों की पूर्ती में गूरू का सहयोग सहायक होगा मेश राशिके जात्मक के लिए कारे छेतर में सक्रियता बनी रहेगी आवसक संसाधनों में व्रिध्धी होगी और संबंधित मामलों में मानसिक दबाव महसूस होगा आठिक लाफ मन मुताविक मिलता रहेगा साजेदारी के में लाफ मिलेगा और सरकारी कामकाज पूरे होंगे अप एक्षा के अनुरूप सकारात्मा प्रेरणा मिलेगी और कारे छेत की निरंतरता बनी रहेगी संतान संबंधी चिंता महसूस होगी विद्यात्थियों के लिए आज का दिन मन मुताविक रहेगा नीजी संबंध प्रगार होंगे वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा और नीजी निवेश की प्रेरणा बनी रहेगी बिश रासी के राशी स्वामी सुक्र छठमे घर में प्रियासपती के साथ बैठे हैं बिरोधियों से भी आर्थिक लाब मिलेगा आए संबंधी मामलों में नए विकल्प एक भी खत दिखाई देंगे बौधिक छम्ता का विकास होगा राजनीतिक व्यक्तियों से मुलाकात और स्वास्त के प्रति संवेदन सीलता बनी रहेगी मगर कारे योजनाओं के लिए तातकाले की निरने सोच समझ कर लेना चाहिए पारिवारिक संबंधों में मधूर्ता कायम रहेगी और धार्मिक यात्रा या प्रवास संभावित है विद्यातियों के लिए आज का दिन सहयोगी रहेगा संतान संबंधी मामदों में शुख समाचार मिल सकता है और पारिवारिक दायत्र की पूर्ती में मन लगेगा वाहन सावधानी से चलाएं और स्वास संबंधी आवस्षक सावधानी बनाए रखे मिथों डाशी वाले जात्कों के उद्देशों की पूर्ती में आ रही रुकावर्ट खत्म होंगी मगर भ्रमात्मक की स्थिती का दौर जारी रहेगा और आतनिश्वास में कमी महसुस होगी मगर साजेदारी के कामों में लाभा और कारी योजनाओं के विकास में उतार चड़ाओ का संकेत मिलता है साथ ही रचनात्मक कारियों में नीजी निवेश लावदायक रहेगा आर्थे के स्थिति सामान रहेगी भावनात्मक लगाओ कायम रहेगा धार्मिक भावनाओं में विढधियोगी विढधियात्यों को सिक्षा प्रतियोगिता में सफलता मिल सकतی है स्वास सम्न्दी आवसक साउधानी बनाए रखें और वाहन साउधानी से चलाएं करकराशी के राश्य स्वामी आठवे भाव में चल रहे हैं स्वास संबंधी साउधानियां रखनी चाहिए अंचाही यात्राओं का योग भी बनता है सकारात्मा को इरणा मिलती रहेगी और कारेच छेतर में मन मुताबिक सफलता का उदेश पूरा होगा साजेदारी में भी लाव संबव है कुछ अतिरिक्त जिम्मेदारी का निर्वहन और प्रतेनिधित को करने का मौका मिलेगा आर्थिक मामलों में मन मुताबिक लाव मिलेगा विद्याथियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्धों का प्रयास जारी रखे आपसी संबंदों में सकारात्मक ताल मेल में कमी आएगी और वाहन चलाने में सावधानी रखनी चाहिए सिंग राशी के राशी स्वामी सूरिय धन भाव में बुद्ध के साथ चल रहे हैं आर्थिक लाव मन मुताबिक बना रहेगा कार योजनाओं की निरंतरता बनी रहेगी और व्यावसाहिक विकास का संकेत मिलता है मगर साजेदारी के मामलों में सावधानी अप्रेक्षित है नीजी संबंदों में सुधार होगा कारेच्षित के प्रतिविकास और रचनात्मक पहल करने के उदेश में व्यस्तता बनी रहेगी साम से पहले ही वैवाहिक मामलों के लिए आजका दिन अन्कूल रहेगा आथिक लाव सामाने रहेगा विद्यात्यों को अध्यान ध्यापन में मेहनत की प्रवृत्ति बनी रहेगी मगर स्वास संबंदी सावधानी रखनी चाहिए कर्णिया राशी के राशी स्वामी बुद्ध उच्च के होकर सूरे के साथ राशी पर ही चल रहे है स्वास संबंधी मामलों में बेहतर महसूस करेंगे आर्थिक लाव और नीजी सुक संतुष्टी में बिद्धी होगी ब्यावसाईक उत्थान का संकेत मिलता है मगर मा के स्वास संबंधी चिंता लगी रहेगी और मन में नकारात्मक विचारों का पैदा होना संभावित है चंद्रमा छठने चल रहे हैं हाला कि नई कारियोजनाव और व्यावसाईक उत्थान के उद्धे से पूरे होंगे और आर्थिक लाव मन मुताविक बना रहेगा बिध्याथी अध्येन अध्यापन में निरंतल्ता बनाई रखें और साजेदारी के कामों में लाव की संभाव ना बनती है तुला घासी वाले जात्मों के कारे च्छेतर में सावधानी रखनी चाहिए हाला कि इस साकारात्म्क वेर्णा बनी रहेगी की विकास और आवसक संसाधनों में सहयोग मिलेगा सासन सप्ता बाधिकारियों से लाव संभव है रुके हुए सरकारी कामकाज पूरे होंगे और आठिक लाव की स्थिति संतुष्टी दिलाने वाली होगी मगर विचारों में उद्वेग और जल्दबाजी की भावना ग्रिश्चक राशी वाले जात्कों का आत्मिश्वास सुचारू ढंग से चलते हुए कामों में मदद करेंगे मगर अनावस्चक मानसिक चिंदा और सारेविक स्वास्त के सुधार के प्रति संजीदिगी बनी रहेगी चंद्रमा चोथे घर में चल रहे हैं विभागिये कारियों में प्रतिनेधित्व करने का मौका मिलेगा पारिवारे एक सुख समरिधी में बृत्ती होगी चंद्रमा का मंगल के नक्षत में होना अनकूल परिस्थितियां पैदा करेगा और मन मुताविक लाव की दर बढ़ी रहेगी मगर मा का स्वास सामाने रहेगा विद्याथियों के लिए आज का दिन उत्साह जनक रहेगा प्रयास जारी रखें और वैवाहिक मामलों के लिए साम से पहले का समय अनकूल रहेगा धनुराश के जात्यों की प्रबल देढ़िछा सक्ति और कारे उर्जा छेत्र के विकास कुगती देंगे आर्थिक लाव की स्थिति बरकरार रहेगी मंगल केतु की यूती और चंधरमा का पराकरम भाव में होना कुछ मामलों में लावदायक सित्थि पैदा कर सकता है कुछ कामों में पारिवारिक त्यणल लावदायक सिद्ध ओगी और रूके हुए काम समपन्न होंगे सरकारी कामकाज अनकूल रहेंगे विद्यार्थियों को सिक्षा प्रत्योगिता में सफलता मिलेगी वैवाहिक मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा पारिवारिक दायत की पूर्ती होगी और स्वास समंधी आवस्षक सावधानी बनाए रखे मकर राशी वाले जात्कों के लिए आर्थिक छेत्र को सुद्रिध बनाने में मदद मिलेगी चंद्रमा दूसरे घर में चल रहे हैं घर ग्रिहस्ती में तनावों, वीचारों में भिन्नता और अपगय का संकेत भी मिलता है कारिछेत में प्रत्रिध तो करने का मौका मिलेगा और नई काद्योज नाव के लिए विभागी सहयोग बना रहेगा आपके प्रयासों में सासन सत्ता बाधिकारियों का सहयोग भी कायम रहेगा साजेदारी लावदायक रहेगी, आर्थिक लाव मन मुताविक मिलेगा विध्याक्तियों के लिए आज का समय अनकूल दहेगा मगर स्वास संबंधी आवस्यक सावधानी बनाए रखे कुम्भरासी पर ही चंद्रमा चल रहे हैं स्वास संबंधी मामलों में सावधानी अपेक्चित है आर्थिक लाव के कई आवसर विक्सित होंगे साथ ही साथ कारे ब्योसाय को में उन्नती के आवसर मिलेंगे हाला कि विभागी अधिकारियों का सहयोग भी आपकी कारे चंपता को सुधारने वाला होगा हार्थिक लाव के इस्थिति सामान रहेगी ठोस और महत को निर्णे लेने में सावधानी बरतनी चाहिए कारे चेट से संबंधीत मामलों में अनावसर यात्रा के साथ रुकावट या वाद विभाद की संभावना भी बनती है विद्याधियों के लिए आज का दिन संघर्ष वाला होगा मगर सफलता मिल सकती है प्रयास जारी रखें और वयवाहिक मामलों में आज का दिन अन्पूल रहेगा मीन राशी के राश स्वामी सुक्र आठमे भाव में चल रहे है और नावस्यक वाद वीवाद की स्थिति बनी रहेगी मगर नीजी निवेश और कारे छे से सम्मदित संसाधनों में लाव की स्थिति संभावित है कार योजनाओं की धीमी गती में सुधार की जरुरत होगी सरकारी कामकाज पूरे होंगे और सासन सताव अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा मगर महत्पुर्ण नेने में मन के नकारात्मक विचारों और भ्रमात्मक इस्थिती से दूर रहना चाहिए चंद्रमा 12 में हैं आर्ठिक मामलों में खर्च की स्थिति बनी रहेगी विद्याथियों के लिए आज का दिन मेहनत वाला होगा सफलता के लिए परियास जारी रखें और संतान सम्मंधि मामलों में चिंता और अनावशक यातरा का संकेथ ही मिलता है आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलेंगे, ओम नमाशिवाये